बॉलीवुड की bebo kareena kapoor top actress की लिस्ट में शामिल हैं। वह लंबे समय से इंडस्ट्री में एक्टिव हैं। इसके अलावा kareena kapoor अक्सर अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर भी चर्चा में रहती हैं। kareena kapoor khan ने साल 2012 में Saifali Khan से शादी की थी। kareena kapoor और Saifali Khan की शादी को लगभग 12 साल हो चुके हैं। दोनों के बीच में गजब की बॉन्डिंग देखने को मिलती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कई लोगों ने करीना को सैफ से शादी ना करने की सलाह दी थी? जब करीना ने सैफ से शादी करने का फैसला किया तो कई लोगों ने उन्हें सैफ से शादी ना करने की राय दी थी। उस वक्त करीना ने किसी की नहीं सुनी थी। बॉलीवुड में जब हसीनाओं का करियर पीक पर होता है तो लोग अक्सर उन्हें शादी से दूर रहने की सलाह देते हैं। कहा जाता है कि शादी के बाद एक्ट्रेसेस का करियर तबाह हो जाता है। बॉलीवुड एक्ट्रेस kareena kapoor khan ने Saifali Khan से साल 2012 में शादी की थी और उन्हें भी लोगों ने ऐसी ही सलाह दी, लेकिन bebo ने किसी की एक न सुनी और शादी के बंधन में बंध गई। kareena Kapoor ने शादी के सालों बाद Saifali Khan संग अपने रिश्ते को लेकर खुलकर बात भी की थी। फिल्म फेयर के साथ 2020 के एक इंटरव्यू में kareena Kapoor ने सैफ के साथ अपने रिश्ते पर बात की थी। उन्होंने बताया था कि वे सैफ के साथ ज्यादा से ज्यादा वक्त बिताना चाहती थीं और इसलिए उन्होंने लिव इन में रहने का फैसला किया। इस बीच सैफ ने उन्हें शादी के लिए कहा और उन्होंने हामी भर दी। kareena Kapoor ने बताया कि लोगों ने उन्हें Saifali Khan से शादी ना करने की सलाह दी थी। bebo ने कहा था, हर कोई कह रहा था शादी मत करना वरना करियर खत्म हो जाएगा। मैंने कहा कि करियर ही खत्म हो जाएगा ना, जान तो नहीं चली जाएगी ना। मैं सैफ से प्यार करती हूँ, अगर उनके साथ रहने का मतलब यह है कि मेकर्स मेरे साथ काम नहीं करना चाहते हैं तो ऐसा ही सही। bebo ने आगे बताया कि शादी के बाद भी उन्होंने कुछ अच्छी फिल्में की। इसके अलावा सैफ संग अपने रिश्ते को लेकर करीना ने कहा, मैं सिर्फ तभी चिड़चिड़ी हो जाती हूँ जब हम लंबे समय तक एक दूसरे को नहीं देखते हैं। सैफ से पहले करीना शाहिद कपूर को डेट कर रही थी, लेकिन दो साल बाद उनका शाहिद से ब्रेकअप हो गया। फिल्म टशन की शूटिंग के दौरान करीना की Saifali Khan से नजदीकियां बढ़ गईं। अब kareena Kapoor और Saifali Khan की शादी को 12 साल हो चुके हैं। कपल अपने दो बेटों तैमूर और जेह के साथ एक हैप्पी मैरिड लाइफ एंजॉय कर रहा है। इसके साथ ही करीना और सैफ फिल्मों में भी एक्टिव हैं। kareena Kapoor आखिरी बार फिल्म क्रू में दिखाई दी थी और अब रोहित शेट्टी की सिंघम अगेन में नजर आएंगी। वहीं सैफ आखिरी बार आदि पुरुष में नजर आए थे और अब जूनियर एनटीआर के साथ देवारा पार्ट वन में दिखाई देंगे।